हाँ जी, तो क्या हाल है आपके? मैं सुमित कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पे। इस बार यूपीएससी ने धोखे बहुत दिए हैं। एक तो वैकेंसी में धोखा दिया, दूसरा उसने जो फॉर्म फिल करने का प्रोसेस है ना वही पूरा चेंज कर दिया, जिससे बच्चा बहुत कंफ्यूज है। इस वीडियो को पूरा देखे बिना कोई भी बच्चा फॉर्म फिल ना करे। There are very high chances कि आप गलती कर दोगे और एक गलती आपका करियर बर्बाद कर सकती है। ये हर बार होता आया है। हर बार तो जबकि सेम पैटर्न पे फॉर्म भरा जाता था, इस बार तो पैटर्न ही चेंज है, तो गलती होने के चांसेस बहुत बहुत ज्यादा हो जाते हैं। तो इस वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखना है, ज्यादा बड़ी वीडियो नहीं है। मैंने एक बच्चे का फॉर्म खुद भरा अपने साथ बैठा के, ताकि फिर उसके सारे के सारे डाउट्स जो है बेसिकली वो क्लियर हो जाए। तो इसको कंप्लीट देखना, सारी चीजें अपने अकॉर्डिंग करना, उसके बाद ही केवल फॉर्म फिल करना। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, अपने यारों दोस्तों को जरूर शेयर करना, किसी के फॉर्म में कोई गलती ना हो जाए, ये थारे भाई सुमित की कोशिश रहेगी। ठीक है भाई, चलो तो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, एफर्ट अच्छे लगे तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। आप सबसे पहले जाओगे U P S C online dot N I C dot in पे, उस पे ऊपर लिखा हुआ है one time registration for examination. आपको यहां पे सबसे पहले क्लिक करना है। यहां पे क्लिक करोगे तो दो ऑप्शन आएगा, already registered and new registration. दोनों स्टेप का आपका यूज है, बट सबसे पहले आप करोगे क्लिक न्यू रजिस्ट्रेशन पे। जैसे आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे आओगे तो ऐसे आपकी डिटेल्स मांगेगा। मैंने एक बच्चे का फॉर्म खुद भरा, मैं उसकी डिटेल्स आपके साथ मैं भी शेयर कर रहा हूं। ये देखो, जैसे आप ये आओगे तो ये आपसे सारे डिटेल मांगेगा। मैंने उसकी सारी डिटेल हाइड कर दी है जानबूझ के, because personal information क्यों हमें ब्रीच करनी है किसी की। तो ऐसा कुछ कुछ आपके सामने सिस्टम आ जाएगा जिसमें आपका नाम पूरा मतलब वेरीफाई करवाएगा, आपके पेरेंट का वो करवाएगा। कुछ नहीं करना, आपको अपनी टेंथ की जो मार्कशीट है या फिर टेंथ का जो पासिंग सर्टिफिकेट है वो लेके बैठना है। उससे हर एक चीज आपको करेक्टली लिखनी है, एक भी गलती, मैं कह रहा हूं आज सिंगल मिस्टेक, यहां तक कि एक स्पेस की गलती भी बहुत प्रॉब्लम में आपको डाल देगी, बाद में एफिडेविट बनाते फिरोगे। तो आपको इस पूरे स्टेप को करना है, सब चीज ढंग से, पापा का नाम, मम्मी का नाम, with proper spacing and all. फिर कुछ सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछेगा उसके आंसर, एंड फिर फाइनली कैप्चा आप फिल कर दोगे तो फिर आ जाएगा नेक्स्ट का या सबमिट का। जैसे आप सबमिट करोगे तो दोबारा आपसे बोलेगा भाई साहब देख लो, कुछ दिक्कत हो तो बता दो, अब भी कुछ चेंज करना हो तो बता दो। आप उसको दोबारा से अच्छे से चेक करोगे, अगर उसमें कुछ चेंज करना होगा तो यहां से आप चेंज करोगे, वरना क्लिक कर दोगे I agree पे। जैसे ही आप I agree पे क्लिक कर दोगे, आपके बेसिकली एक पीडीएफ फॉर्मेट में आपका बन के आ जाएगा कि भाई ये ये आपकी इंफॉर्मेशन है, thank you for registering. ये सब सिस्टम आपका आ जाएगा। नहीं, उससे पहले ओटीपी आएगा। ओटीपी जो आपने मोबाइल नंबर भरा होगा उस पर भी आएगा, ईमेल दी होगी उस पर भी ओटीपी आएगा। जब आप दोनों ओटीपी दोनों ओटीपी डाल दोगे, वेरीफाई कर दोगे, फिर आपके पास आएगा कि आपकी जो ओटीआर है यानी वन टाइम रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो गई है। आप इसको बहुत ध्यान से करना, because life में सिर्फ एक ही बार चांस मिलेगा इसको अपडेट करने का। क्लियर होगी बात? I hope this is clear. जब आप ये कर दोगे तो आपको करना क्या है, वापस आपको जाना है यूपीएससी की वेबसाइट पे जहां पे हम थे अभी। उस यूपीएससी की वेबसाइट में अगर आप बैक जाओगे, मतलब मैं अभी बैक जा रहा हूं, आपको तो बैक जाने की जरूरत नहीं है, आप जाओगे तो यहां पर आएगा ऑलरेडी रजिस्टर्ड का। तो तीन तरीके हैं, मेल आईडी, मोबाइल नंबर या ओटीआर आईडी। मैं मेल आईडी पे और मोबाइल नंबर पे ओटीपी नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने ओटीआर आईडी पे करा, because जो आप आप ध्यान से देखो, जो मैंने आपको पीडीएफ दिखाई ना, उसी पीडीएफ में आपकी ओटीआर आईडी भी है और उसी पीडीएफ में आपका पासवर्ड भी बेसिकली आपकी मेल पे आ जाएगा। ठीक है, तो आपके पास आईडी और पासवर्ड हो गया, आईडी पासवर्ड हो गया। यहां से आप डाल के रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन आप लॉगिन करो। जैसे आप लॉगिन करोगे तो मामला आपके सामने कुछ इस तरीके से खुल के आएगा। सब बताएगा कि भाई ये ऑनलाइन फॉर्म भरने से पहले ये इंस्ट्रक्शन है, आपकी ऐसी फोटोग्राफ होनी चाहिए, उस फोटोग्राफ की कंप्लीट डिटेलिंग तक आपको देगा कि उसके पिक्सल्स वगैरह ये होने चाहिए एंड ऑल, समझ रहे मेरी बात को, ये सब आपको देगा। ये नॉर्मल है, जैसा हर बार होता था वैसे ही है। आप जब आप लॉगिन कर लोगे तो आपकी लॉगिन की प्रोफाइल कुछ ऐसी दिखेगी। बेसिकली आपकी ना एक प्रोफाइल बन गई है। ये पुलकित मेरा स्टूडेंट है, उसका मैंने भरा है, ये एक प्रोफाइल बन गई है आपकी। अब इस प्रोफाइल में आप सब कुछ चेक कर सकते हो। आपने पहले वाला NDA भरा होगा, जब आगे आने वाले टाइम में तो वो भी चेक कर पाओगे। तो उसमें आपका आपको क्लिक करना है लेटेस्ट नोटिफिकेशन पे। जैसे लेटेस्ट नोटिफिकेशन क्लिक करोगे तो आपके पास सीडीएस और NDA नोटिफिकेशन खुल जाएगी। आप NDA के स्टूडेंट हो तो कुछ नहीं करना है, आपको चुपचाप यहां पर आ जाना है, click here for part one, या फिर एक ऑप्शन भी आएगा एडिट ओटीआर का। याद रखो ओटीआर सिर्फ एक बार एडिट हो सकता है, तो पहली बार ढंग से भरो। जैसे आप करोगे click here for part one, तो जैसा फिर पुराना चलता था ना सिस्टम एज it is वैसा ही आ जाएगा। यहां से मतलब पहले एक्चुअली यूपीएससी में प्रोसेस यहां से शुरू होता था, फिर वो सब कुछ आएगा, आपसे इंस्ट्रक्शन पढ़वाएगा सारी, फिर ये आपके देखो ये पार्ट आ गए, पार्ट वन पार्ट टू, मतलब जिसमें पेमेंट करवाएगा, फोटो अपलोड करवाएगा, सेंटर सेलेक्ट कराएगा, डिक्लेरेशन दिवाएगा, ये सब। उसमें आपको अपनी नॉर्मल जो इन्फॉर्मेशन जो आपने ओटीआर में भर दी है वो सब भरी भराई मिलेगी। और जो इसके स्पेसिफिक नोटिफिकेशन अप, अपनी है, जैसे कि आपको अपनी कम्युनिटी बतानी है, अगर आप कोई कास्ट से बिलोंग करते हैं ओबीसी से तो उसका सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा, आपको अपना एड्रेस देना है, आपको अपनी क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें हर बार बच्चा कंफ्यूज होता है। देखिए ध्यान रहे, अगर आप अभी ट्वेल्थ में हैं तो आप ट्वेल्थ अपीयरिंग है, अगर आपका ट्वेल्थ का रिजल्ट नहीं आया है तो सीधी सी बात है आप ट्वेल्थ अपीयरिंग है। इलेवेंथ वाला बच्चा अप्लाई नहीं कर सकता, सिंपल सी बात है ये। फिर इसके बाद प्रोसेस एकदम नॉर्मल है जैसा हर बार था। बेसिक चीजें आप फिल करो, पेमेंट करो, सिग्नेचर अपलोड करो, ये अपलोड करो, अपने सेंटर सेलेक्ट करो एंड अल्टीमेटली सबमिट कर दो। जो मेन इशू था ना, वो मेन इशू था ओटीआर का, because बच्चे को पता ही नहीं है कि एग्जैक्टली फॉर्म फिल किस तरीके से करा जाएगा, because this is a नया प्रोसेस। तो मैंने एक बच्चे का डमी, मतलब डमी नहीं ओरिजिनल उसका, इसलिए तो हाइड करा है because सब कुछ रियल है उसका, because एक ही बार बच्चा कर सकता है। तो मैंने ये सब कर दिया है आपके लिए। मैं उम्मीद करता हूं कि इसके बाद कोई भी आपकी डाउट नहीं बचनी चाहिए। कोई डाउट बचे तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना।
बाकी मेरी ये रिक्वेस्ट है, ये वीडियो हर उस एस्पिरेंट तक चली जाए जो भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने वाला है, because this is very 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 important for this time. एक भी गलती बहुत महंगी पड़ जाएगी भाई, ठीक है। बस सब्सक्राइब कर देना, इतने एफर्ट तुम्हारे लिए लगाए हैं इतनी जल्दी। जय हिंद, जय भारत।